हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप व्हाट्सएप के चैट बैकअप को कैसे डिलीट करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, व्हाट्सएप की जो चैट बैकअप होती है उसको अगर आप चाहते हैं डिलीट करना तो उसकी क्या तरीका है, यही आप हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आप अपने व्हाट्सएप को ओपन कर लें और जब आप व्हाट्सएप को ओपन करेंगे तो सबसे ऊपर थ्री डॉट में जाएंगे, इसके बाद सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे चैट देख लेना है। यहाँ पे चैट को ओपन करेंगे। इसके बाद चैट को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे चैट बैकअप पे क्लिक करेंगे और चैट बैकअप पे क्लिक करने के बाद जिस इसमें चैट बैकअप में गूगल ड्राइव में जो ईमेल आईडी आप चैट बैकअप में दिए हुए हैं गूगल अकाउंट में, वो ईमेल आईडी को यहाँ से देख लेना है। इसको जब आप देख लेंगे तो फिर बैक आएंगे और बैक आने के बाद आपको क्या करना है, गूगल ड्राइव में जाना है और ड्राइव में वही ईमेल आईडी आपकी होनी चाहिए जो व्हाट्सएप में आपने दिया है बैकअप में। उसको ओपन करते हैं और सबसे ऊपर आपको लेफ़्ट साइड में थ्री डॉट दिख रहा है तो इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको बैकअप पे क्लिक करना है। बैकअप पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे दिखाई देगा व्हाट्सअप बैकअप, तो इस पर आपको क्लिक करना है थ्री डॉट पे। यहाँ देख रहे हैं थ्री डॉट, इस पर जैसे डिलीट करेंगे तो यहाँ पे आपको ऊपर दिखाई देगा डिलीट बैकअप। तो इससे पहले आप एक चीज़ ज़रूर ध्यान दे दें, अगर इसको आप डिलीट कर देते हैं तो आपकी व्हाट्सएप में जितनी भी चैट होंगी, बैकअप जितनी भी मैसेज होंगी वो सब डिलीट हो जाएंगी। अगर कोई इम्पोर्टेंट है तो उसे आप पहले देख लें, कॉपी कर लें, सेव कर लें। तो जैसे आप डिलीट बैकअप पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो नंबर है आपके व्हाट्सएप का वो यहाँ पे दिखाई देगा और इसके बाद आपको क्या करना है, डिलीट पे क्लिक करेंगे। जैसे डिलीट पे क्लिक करेंगे इसके बाद आपकी चैट बैकअप डिलीट हो जाएगी। तो इस तरह से आप व्हाट्सएप के चैट बैकअप को डिलीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो ज़रूर आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, ताकि इस तरह की और भी वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय।